Hello welcome back to my channel. मैं Neelam आपके साथ और फ्रेंड कैसे हो? I hope कि सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और मस्त होंगे। तो आज ना मैं आपके लिए, आज मैंने बहुत अच्छी वीडियो बनाई है। कल मैं थोड़ा सा ना देखती रहती हूँ घर में क्या मतलब ये चीज़ मेरे किस यूज़ में आ सकती है। मतलब कोई चीज़ अच्छी होती है ना तो मेरा मन नहीं होता उसे फेंकने का और मैं सोचती हूँ इसका मैं कुछ यूज़फुल कुछ ऐसा बना लूँ कि मतलब ये अच्छा लगे। तो ऐसे ही मैं कुछ मैंने वही तैयार किए हैं घर में जो वेस्ट चीज़ों से तो आज मैं आपके साथ वो शेयर करूँगी। और बहुत बिल्कुल वो जो बेकार सामान था और मैंने कुछ भी इसके लिए मार्केट से कुछ भी मैं लेके नहीं आई हूँ और जो घर में था उसी से मैंने पूरी कोशिश की है बहुत अच्छा DIY बनाने की। आपको कैसा लगेगा अपना वीडियो को मतलब पूरा देखना, बीच में स्किप मत करना। उसमें मैं वीडियो के बीच में ही और भी आइडिया दूँगी और टिप्स दूँगी आ, कोई और अच्छी मतलब उसमें आप अगर ये चीज़ आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह और क्या यूज़ कर सकते हो वो भी मैं वीडियो के बीच बीच में बताती रहूँगी। तो वीडियो को पूरा वॉच करना, स्किप मत करना। बहुत मेहनत से मैंने वीडियो बनाया है तो प्लीज़ चलिए देखते हैं क्या क्या वेस्ट चीज़ों से हम बहुत अच्छी डेकोरेशन कर सकते हैं।
तो ये तो आप देख के पहचान ही गए होंगे, ये है जिसमें हम कप लेके आते हैं अपना टी सेट, वही है आ, कपों का डब्बा। तो कप तो मैंने अपना ड्रॉर में लगा दिए हैं, तो ये मेरे पास रखा था। तो आप सोच रहे होगे इसका क्या यूज़ है, तो फेंक ही देते होगे, लेकिन आज मैं इसका बताऊंगी बहुत अच्छा एक DIY. और एक ये मेरे पास जैम की शीशी है जो कि बेकार थी, बेकार है भी। ये पहले मैंने इसको लेस से डेकोरेट किया था, लेकिन अब लेस भी इसकी ख़राब हो गई और इसमें मैंने मनी प्लांट लगा रखा था। तो अभी मनी प्लांट मैंने दूसरे में चेंज कर दिया है। और फिर मैं अब इसको सोच रही हूँ कि मैं इस रस्सी से इसको डेकोरेट करूँ। ये रस्सी जो है डोरी, मतलब मैं किचन के पीछे अपने बांधती थी, विंटर में बांधती हूँ जब कपड़े ज़्यादा हो जाते हैं, तो उसी में से बची हुई मेरे पास रखी है। और ये बस मैंने ये पैकिंग पेपर मेरा ख़रीदा हुआ है, क्योंकि ये भी मैंने पहले ख़रीदा था, तो उसी में से बच रहा है दो पीस। तो अब बाकी मैंने कुछ भी ये DIY बनाने के लिए बाहर से कोई परचेस नहीं किया, बस घर में ही जो सामान है उसी से मैं बनाऊंगी। और इस तरह के जो डब्बे आते हैं अमेज़ॉन वगैरह के जो पैकिंग डब्बे होते हैं, ये बहुत मजबूत होते हैं। तो जो ऊपर का ढक, जो ऊपर की तरफ से ही बंद होता था वो मैंने अंदर को फोल्ड कर दिया और ये देखिए बहुत मजबूत हो जाते हैं। फिर उसके बाद ये, क्योंकि डबल लेयर हो जाती है एक तरह से, जो ऊपर जो पैक हो रहा था उसको भी मैंने अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया।
तो ये है सुबी के कुछ कलर। तो इन्हीं में से मैं चेक कर रही थी कि कौन से कलर हैं, कौन से अगर दो कलर को मैं मिला के मतलब बना लूँ, कुछ भी मैं बाहर से नहीं लेना चाह रही थी। तो ठीक है, फिर मैंने ये डिसाइड किया कि मैं दो कलर को मिला के बनाऊँगी। तो सबसे पहले मैं उस रस्सी जो डोरी थी ना कपड़े सुखाने वाली, उसको मैं कांच की बोतल जो थी जेम, जैम की, उस पर मैं ग्लू गन से पूरे पे उसको लगा लूँगी। पूरे में गोल गोल करके उसको लगा लेना। बहुत अच्छा दिखना तैयार होगा बनके। तो बस उसको मैं वैसे करके लगा लूँगी पूरे में। और ये मैं रात में लगा रही थी ताकि सुबह तक मुझे अच्छे से सूखे और रेडी मिले। ग्लू गन का तो खैर तुरंत ही सूख जाता है, लेकिन इसमें मैंने कलर किया था तो मैंने कहा अब सुबह करूँगी, रात में ये सब आधा काम मैंने करके रख दिया था। तो ये देखिए रस्सी मैंने पूरी इस तरह से इसके चारों तरफ लपेट दी है और ऊपर मैंने अभी छोड़ दिया है, या तो उसमें मैं कलर कर दूँगी, नहीं तो फिर उसमें बाद में कुछ सोचूंगी, लेस लगा दूँगी। अगर आपके पास दो कलर में हो, तीन कलर में हो इस तरह की रस्सी, तो वो तो और भी अच्छी लगेगी, पर मेरे पास इस समय यही थी। तो जब मैं इसमें कलर करने लगी ना, तो मुझे लगा शायद एक ही कलर से दो कलर को मिला के मतलब इतना भी नहीं होगा कि ये पूरे में हो जाएगा, लेकिन फिर ये पूरे में हो गया था। नहीं तो मैं सोच रही थी इसके खन मतलब अलग-अलग कलर में कर दूंगी, लेकिन फिर मेरा एक ही मतलब मैंने स्काई ब्लू और येलो को मिला दिया था, तो ग्रीन कलर मेरा बन गया था, पैरेट ग्रीन। तो बहुत अच्छा लगा कलर भरने के बाद। तो मैं अब इसको देखो कितना अच्छा लग रहा है ये कलर होने के बाद। तो मैं इसको अभी रात में करके रख दूँगी और सुबह फिर मैं इसको आपको दिखाऊंगी, बहुत अच्छा तैयार हो गया था। तो ये देखिए पूरे में कलर हो गया है इसमें। और ये जो पैकिंग पेपर है, ये पेपर मैं इसके इस तरफ कलर नहीं करूँगी, इस तरफ पैकिंग पेपर मैं ये लगा दूँगी। तो ये भी मैं अभी लगा लूँ कि तैयार होके और कलर होने के बाद कितना सुंदर लग रहा है, लग भी नहीं रहा है ये कप वाला हमारा वही डब्बा है। तो चलिए मेरे पास ना जैसे ये आर्टिफिशियल फूल ख़राब हो जाते हैं, तो उन्हीं में से मैंने एक फूल लिया इसको शीशी को डेकोरेट करने के लिए। और जैसे फूल निकल नहीं जाते, कई लेयर होती हैं तो वो निकल निकल के अलग अलग हो जाते हैं, तो वही एक फूल है। तो ये पत्तियाँ टूट गई थी उसमें से, तो जैसे मैंने वॉश किए थे, बहुत पुराने हो गए थे, तो मैंने सोचा उसी में से ये कुछ मैंने इसको डेकोरेट कर रही हूँ। आपके पास डेकोरेट करने के लिए छोटे-छोटे जो गुलाब वाले वो आ जाते हैं, आपको थोड़ा सा मैं अपनी वीडियो में बताती रहती हूँ कि जहाँ मैं रहती हूँ ना, यहाँ पे कोई D Y DIY बनाने के लिए, क्राफ्ट का सामान के लिए बहुत कुछ नहीं ऐसा मिलता है। तो बस मुझे जो भी है मैं घर में से ही अरेंज कर रही हूँ। और ये देखना बहुत सुंदर सा एक मतलब तैयार हो जाएगा बन के DIY। तो ये मैंने देखिए इस पर सजा लगा दिया है।
तो चलिए बताना, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कैसा लगा मुझे आपको ये फ्लावर पॉट। घर की वेस्ट चीज़ों से ही देखिए कितना अच्छा बन गया है और इसमें मैंने लगा दिए मनी प्लांट। मनी प्लांट घर के अंदर भी फ्रेश रहता है, बस उसका पानी दो या तीन दिन पे चेंज कर दें और कोशिश करें कि पानी जो है वो आरओ का हो। और ये एक मैंने डब्बा बनाया था, ये भी मैं कुछ ऑर्डर किया था, उसी में था मतलब आया था, बहुत अच्छा मजबूत डब्बा था। तो हमारे जो छोटे मोटे सामान जो इधर उधर रखे रहते हैं तो वो हम इस, इन डब्बों के अंदर कवर करके रख सकते हैं, ये रखे भी अच्छे लगते हैं। और और ये है तेल का जो कनस्तर आता है, उसको मैंने बस पेपर लगा दिया है, पैकिंग पेपर, और एक मेरी लेस थी दुपट्टे में से निकली थी वेस्ट थी, तो वो मैंने उससे उसको डेकोरेट कर दिया है। बाकी मटकियाँ ये आप लोग के घर में भी आती होंगी, जैसे होई करवा चौथ वगैरह पे जो मटकियाँ लेते हैं, तो बस उसमें मैंने कुछ कलर प्रिंट भर दिए हैं। और ये जो कनस्तर के ऊपर है ये आ, मतलब आर्टिफिशियल नहीं है, ये प्लांट है, और बाकी कुछ में मैंने आर्टिफिशियल लगा रखे हैं। तो आप भी इस तरह से डेकोरेट कीजिए, बिल्कुल फ्री कॉस्ट में तैयार हो जाते हैं ये। तो दूसरे जो डब्बे से हमने बनाया, कपों के डब्बों से, उनका यूज़ करूँगी मैं यहाँ पे, जो मेरी आर्टिफिशियल ज्वेलरी है, जो कि इसमें मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं लेती हूँ ना, मुझे बहुत ज़्यादा मेरे मतलब शूट नहीं करता, मुझे मेरे कान पकड़ने लगते हैं, तो अगर मैं थोड़ी देर भी पहन लूँ तो मेरी ईचिंग होने लगती है। तो बस इसी में मेरा रखा रहता है, तो सब मिक्स हो जाता है, जब ढूंढती हूँ तो कुछ जल्दी से मिलता नहीं है। तो मैंने ये वो DIY उसी के लिए तैयार किया है। तो चलिए मैं उसमें रख ली हूँ। इसमें भी मैंने पार्ट बना रखे थे, जैसे मैंने एक ये और एक ये बैंगल वाला डब्बा रख रख के इस तरह से पार्ट बना रखे थे अलग अलग रखने के लिए। तो लेकिन अब मुझे दिमाग में आया, ये मैं जा रही थी फेंकने, फिर मुझे दिमाग में आया कि चलो मैं इसी को बनाती हूँ अपनी ज्वेलरी रखने के लिए, ये आर्टिफिशियल ज्वेलरी मैं इसी में रख देती हूँ। तो देखिए ना, वेस्ट जा रही थी फेंकने, फिर आ गया दिमाग में कि चलो इसका मैं अपने लिए एक होममेड DIY बना लेती हूँ। तो देखिए कितना यूज़फुल बन गया है। तो आप भी अपने घर में देखिए, ज़रूर घर में ऐसी ऐसी चीज़ें निकल जाती हैं जो कि हमारी बहुत ही यूज़फुल बन जाती हैं फ्री कॉस्ट में ही। तो नेक्स्ट जो हम बना रहे हैं उसके लिए चाहिए हमें बेकार जैसे जो कपड़ा, देखिए बेडशीट जैसे मेरी थोड़ी सी फट चुकी थी, लेकिन पूरा फैब्रिक मेरा अच्छा था इसका, लेकिन बेड पे बिछाओ तो अच्छा नहीं लगता था, तो ये बेकार थी। तो मैं आज इसका बना रही हूँ सिलेंडर का कवर, क्योंकि मुझे चाहिए था मटका रखने के लिए, जो आप देखते होगे मेरी वीडियो में जो मेरा मटका है वो स्लैब पे रखा रहता था। अब उसके लिए मैं स्टैंड बनवाऊँ तो वो भी एक जगह भरने वाली बात है। और आप जानते हैं कि मैं क्वार्टर में रहती हूँ, ये मेरा खुद का मकान नहीं है, मैं क्वार्टर्स में हूँ, गवर्नमेंट क्वार्टर में रहती हूँ। तो मैं अब ये मटका रखने के लिए स्टैंड बना रही हूँ, तो पहले मुझे बनाना है सिलेंडर का कवर। तो उसके लिए मैंने आपको थोड़ा आइडिया दे देती हूँ, अगर आपको भी इस तरह से बनाना हो, अच्छा लगे तो बनाना।
तो मैंने इसका नाप ले लिया है और फिर हम मैं इसको सिलूँगी। बस मैंने इसमें ऊपर से और नीचे से इसको मोड़ दिया है। ऊपर मैं छोटी लास्टिक डालूँगी और नीचे से मैं बड़ी लास्टिक डालूँगी इसमें। बाकी मैंने इसमें कोई शेप वेप नहीं दी है, बस इसकी लंबाई और चौड़ाई तो आप कितना भी ले लें वो प्लेट्स में आ जाएँगी। जितना ज़्यादा लेंगे उतनी प्लेट्स आएँगी तो बहुत अच्छा लगेगा। बाकी आपको जब मैं डाल कवर लगा के दिखाऊँगी तो वो आइडिया आपको तब आ जाएगा। तो देखिए मैंने एक तरफ डाली है छोटी लास्टिक, मतलब इस तरह से लास्टिक डाली है और एक तरफ से मैं डाल, देखिए इतनी लास्टिक मैंने ये डाली है, ये रहेगी हमारी ऊपर की साइड और जो मैंने चौड़ी लास्टिक डाली है वो है नीचे, जो ये नीचे की साइड रखेंगे। तो अब जब हम इसे, इसको मतलब डालेंगे सिलेंडर पे तो हम डालेंगे इस तरह से जैसे बच्चे के गले में ना टी शर्ट पहनाते हैं उस तरह से। तो वो जो छोटा वाला हिस्सा है वो ऊपर रहेगा और नीचे आ जाएगा बड़ा वाला हिस्सा। तो बस जो एक्स्ट्रा कप, एक्स्ट्रा कपड़ा होगा वो हम सिलेंडर में अंदर की तरफ कर देंगे और जो लास्टिक होगी वो उसकी फिटिंग को कवर कर लेगी। तो चलिए मैंने लगा दिया सिलेंडर का कवर और देखिए मटका भी रख के दिखा दिया कैसा लग रहा है मटका रख के। <laughs> क्योंकि मेरी किचन में ना स्पेस नहीं है इतना, तो आप तो देखते हो वीडियो में जब मैं cooking वगैरह डालती हूँ कोई टिप्स वगैरह, तो देखिए वैसे किचन में जगह है, कवर्ड है, पर स्लैब पे प्लेटफॉर्म इतना नहीं है, वहाँ मटका रखती हूँ ना तो बहुत प्रॉब्लम होती थी, तो स्टैंड रखूँगी तो जगह और वेस्ट होती, तो इसलिए हमने ये सिलेंडर को ही स्टैंड बना दिया। और फिर पूरी साल तो रखना नहीं होता, ये चार छः महीने की बात होती है, उसके बाद हम इसको और किसी इस पे फ्लावर पॉट वगैरह भी सजा सकते हैं, कुछ भी डेकोरेट कर सकते हैं इस पे फ्लावर पॉट या कोई टेडी बियर भी रख सकते हैं। तो चलिए मैं फ्लावर पॉट भी रख के दिखा देती हूँ। तो मैंने इस पर एक प्लेट रख दी है जो कि देखिए येलो कलर की है और इसमें मैच भी कर रही है, और मैंने रख दिया इसके ऊपर फ्लावर पॉट। तो मुझे मटके से अच्छा तो ज़्यादा फ्लावर पॉट ही लग रहा है। तो ठीक है, अभी मटका गर्मी है तो मटका रख लेते हैं, उसके बाद फ्लावर पॉट मैं इस पर रखूँगी। तो बताना मुझे कमेंट्स में आपको कौन सा DIY आपको ज़्यादा अच्छा लगा और आप कब बना रहे हो, आपको कितना अच्छी लगी वीडियो में कमेंट्स ज़रूर करके बता। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye friends.